Hello and welcome back to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पढ़ाई, Paisa ya PR. ये टॉपिक इसलिए चूज़ करा कि बहुत सारे लोग मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज करते हैं कि भाई मैं कनाडा आना चाह रहा हूँ। तो मैं फर्स्ट क्वेश्चन उनको जो पूछता हूँ कि आप क्यों आना चाह रहे हैं, ठीक है। कोई भी चीज़ हम करते हैं तो पूछते हैं कि भाई ये चीज़ करना क्यों चाह रहे हैं आप, ठीक है। तो इसी तरीके से कनाडा अगर कोई आना चाह रहे बोल के पूछे तो मैं फर्स्ट क्वेश्चन ये पूछता हूँ कि आप क्यों आना चाह रहे हैं। तो वो बोलते हैं भाई पढ़ाई भी करना है, पैसे भी कमा लेना है और पीआर भी होना है, ये तीनों बोलते हैं। तो मैं बोलता हूँ कि देखो तुम प्रायोरिटीज सेट करो, हालांकि तीन भी आपको हासिल करना है। मेरे को भी अगर लेट्स से आपको एग्जांपल के लिए बोलूँ तो तीनों भी हासिल करना है, लेकिन अपनी अपनी हालात के हिसाब से कौन सी चीज़ प्रायोरिटी में आती, यानी ये तीनों में से फर्स्ट प्रायोरिटी कौन सी आती, सेकंड प्रायोरिटी कौन सी आती, थर्ड प्रायोरिटी कौन सी आती। ये इस वजह से बोल रहा हूँ कि कनाडा में कैसा है कि अलग-अलग प्रोविंसेस में अलग-अलग ऑप्शंस है। आपको पीआर के ऑप्शंस अलग है, कमाने के ऑप्शंस अलग है, पढ़ाई के ऑप्शंस अलग है। तो आपकी जो प्रायोरिटी रहती है ना, उस हिसाब से आप वो पर्टिकुलर कॉलेज या वो पर्टिकुलर प्रोविंस चूज़ कर सकते हैं, जिससे आपको तीनों भी हासिल कर सकते हो एक के बाद एक एक, बेस्ड ऑन योर प्रायोरिटी। तो उस वजह से बोलता हूँ, इसको थोड़ा डिटेल में समझाऊंगा ये वीडियो में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, अगर आपको मैं एक एग्जाम्पल देके समझाऊँ तो एक बंदा है जिसके पास, जिसको पढ़ाई का शौक है, ठीक है, उसको पढ़ना है, लेकिन उसके पास बिल्कुल भी पैसा नहीं है, ठीक है। लेट्स से उन्होंने कहीं से अरेंज करके या उधार लेके करके एक साल की फ़ीस अरेंज कर लिया उन्होंने, उसको लॉन्ग टर्म में पीआर भी होना है। लेकिन उन्होंने क्या करा बंदा कि एक तरफ पैसा भी नहीं है, दूसरी तरफ पढ़ना भी है, थर्ड जगह पीआर भी लेना है, लेकिन उन्होंने ऐसे प्रोविंस गया जहाँ पे उसको पीआर में तो हेल्प होती लेकिन जॉब्स में प्रॉब्लम आ जाती, यानी पार्ट टाइम जॉब्स में, ताकि वो कम से कम उधार तो फेर सके या सेकेंड ईयर की फ़ीस जमा कर सके। तो फिर क्या होता कि हालांकि उसकी पढ़ाई हो जाती होंगी बंदे की, पीआर भी लॉन्ग टर्म में हो जाता, लेकिन जो मेन जगह जहाँ के आप होना फंस जाता वो फाइनेंशियल से। अब सेकेंड ईयर की फ़ीस ही जमा नहीं हुई, आपका दो साल का कोर्स है, तो आप क्या करोगे, स्टार्टिंग से एंड तक आप परेशान होते हैं, जिसकी वजह से आपकी पढ़ाई पे भी कंसंट्रेशन नहीं रहता, ठीक है। ये किस लिए बोल रहा हूँ कि एक क्या बोलते हैं, एक रियल वाकया है, वो आपको सुना तो यहाँ का, कि एक बंदा आया एक प्रोविंस में, ठीक है, जहाँ पे जॉब्स थोड़ा कम है, लेकिन पढ़ाई अच्छी है, यूनिवर्सिटी में है उन्होंने, पढ़ाई भी थोड़ा टफ है, लेकिन उसके पास कैसा है कि जीआईसी बना उन्होंने, एक साल की फ़ीस बना, दूसरे साल की फ़ीस जमा करना है, लेकिन इंडिया से एक सेमेस्टर करके आए उन्होंने, अब यहाँ पे एक सेमेस्टर के अंदर अंदर बाकी की फ़ीस जमा करना है, यानी बाकी के एक साल की, उसमें से दस हज़ार उसके पास जीआईसी के है। अब ये जो बाकी के आठ हज़ार जमा करना है बच्चे को, वो कितने महीने में जमा करना है, ये चार पाँच महीने में। लेकिन जॉब्स वो तरफ है नहीं उतनी ज़्यादा, अगर है भी तो विंटर शुरू हो रहा है जिसकी वजह से कम जॉब्स रहते।
तो अब उन्होंने क्या होता कि वो पढ़ाई हालाँकि अच्छी है, लेकिन वो बंदे का ध्यान इस वजह से नहीं लगता कि अरे भाई उसको फीस भरना है, अगर उन्होंने फीस नहीं बना तो फिर तो कोर्स में से रुका देते, कोर्स में से निकाल देते, और घर पे भी नहीं पूछ सकते क्योंकि उधार लेके पैसे आए यहाँ पे। तो अब उन्होंने एक मेंटल प्रेशर में रहता, ठीक है, या एक तरफ पढ़ाई भी नहीं होती, कमाई भी नहीं होती, पीआर का तो छोड़ दो, वो तो बात की बात है, पढ़ाई के बाद की बात है। तो उसी तरीके से अब उन्होंने कितनी परेशान हालत में होगा सोचो आप। अब उन्होंने मेरे से बात भी करा था बंदा, उन्होंने बोला था कि ऐसा ऐसा परेशान हूँ बोल के, तो उसके आंखों में आंसू थे, लेकिन आप कुछ कर नहीं सकते, ठीक है, वक्त चला गया, जिस टाइम पे आप सोच सकते थे वो टाइम पे आप सोचे नहीं, ठीक है। हाँ, हम दिलासा दे सकते कि भाई ठीक है कुछ ना कुछ रास्ता निकलेगा बोल के, लेकिन जब आप प्लान करने का वक्त था तो आप जब प्लान करना था, तो इस वजह से आपको ये बता रहा हूँ किस्सा कि आप अच्छे से प्लान करके आए ना। देखो अच्छे बुरे हालात दोनों के दोनों जो है आपके पास किसी हालात है, अगर अच्छे हालात है तो ठीक बात है, लेकिन बुरे हालात आए ना, यहाँ पे कैसा है सबका मेजोरिटी ऑफ देम का कैपिटलिस्टिक माइंडसेट है, पैसा कहाँ बन रहा, क्योंकि माइंडसेट भी इस वजह से बना, एक तो माहौल की वजह से, दूसरा क्या है कि हर एक जो है पैसे के पीछे है, इस वजह से कि कर्जा लेके है, कोई घर का कर्जा ले लिया, कोई कार का कर्जा ले लिया, कोई वहाँ से आने के टाइम पे कर्जा लेके आया उन्होंने, किसी को ऊपर जो है घर खरीदना बोल के वो, वो लोग की वो एक दौड़ है पैसे की। तो उस दौर में आपके पास से रुक के आपकी परेशानी सुन के आपके सेमेस्टर की फीस कोई ला के देता, समझ रहे हैं आप। चलो आप यहाँ पे कमा रहे, इंडिया में कोई ऐसा है बंदा बोले तो आप फिर भी सोच सकते हैं क्योंकि करेंसी डिफरेंस उतना ज़्यादा है। लेकिन वहाँ से यहाँ कोई अगर बंदा भिजाना बोल के बोले तो हज़ार डॉलर अगर भिजाना बोले तो ना साठ हज़ार रुपये भिजाना पड़ता, तो कौन भिजाता साठ हज़ार रुपये वहाँ से भी, और यहाँ से कई को देंगे उन्होंने हज़ार डॉलर अपने को। तो इस वजह से बोल रहा हूँ कि अपन इंडिपेंडेंट पूरा प्लान करके आना कि किसी की ज़रूरत नहीं पड़ना अपने को, ठीक है। बुरा वक्त आया ना तो आप वो टाइम पे अपने आप हैंडल कर सकना वो सब चीज़ों को। इस वजह से बोलता हूँ कि देखो भाई, पढ़ाई, पैसा, पीआर, इसकी प्रायोरिटी अगर आप सेट करेंगे, जैसा आपकी प्रायोरिटी सेट हो गई समझो, उस हिसाब के आपके कॉलेजेस भी हैं यहाँ पे। ऐसा नहीं कि हर कॉलेज, अगर आपको एक बात बताऊँ ना तो हर कॉलेज यहाँ पे ऐसा नहीं है कि टॉप कॉलेज है बोल के नहीं है। हर यूनिवर्सिटी ऐसी नहीं है कि टॉप यूनिवर्सिटी है, ज़बरदस्त पढ़ाई होती है यहाँ पे, हर यूनिवर्सिटी में ऐसा नहीं है। अपने अपने लेवल और अपने अपने गोल के हिसाब से आपको कॉलेजेस भी मिल जाते हैं, आपको यूनिवर्सिटीज़ भी मिल जाते हैं, सब मिल जाते हैं। इसलिए बोल रहा हूँ कि ये जब आप सेट कर लेंगे वन टू थ्री, पढ़ाई, पैसा, पीआर, जब आप सेट हो गए, हाँ भाई ये चीज़ है मेरे माइंड में, पीआर मेरे को पहले हासिल करना है, तो फिर मैं क्या देखूंगा कि ठीक है भाई पढ़ाई कैसी भी रहे तो चलता, क्योंकि मेरा गोल पीआर है, लेकिन मेरे फाइनेंशियल ऐसा है ना कि मेरे को दो साल जो पढ़ाई का टाइम रहता वो टाइम पे मेरे को कमाने की उतनी बगैर कमाए भी मैं जी सकना, वैसा कर लेना। लेकिन लेट्स से आपका गोल है, फर्स्ट प्रायोरिटी गोल क्या है कि पैसा है, तो आप वैसी जगह नहीं जाना जहाँ पे आपको जॉब्स कम है, वैसी जगह जाना जहाँ पे आपको पढ़ाई ईजी हो और आपको कमाने के ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिले। ये एक चीज़ है। और लेट्स से आप पढ़ाई के है, पढ़ाई बोल के आपका फोकस है, लेकिन साथ साथ आपको कमाना भी है तो आप उस उस जगह पे नहीं जाना जिस जगह पे आपको पढ़ाई हार्ड है लेकिन जॉब्स नहीं है। तो इसलिए बोल रहा था कि आप सोचो, प्लान करो कि आप करना क्या चाह रहे हैं पहले, आपकी प्रायोरिटी क्या है। इसको एक एग्जांपल देके एक इंस्टाग्राम पे एक जने मैसेज करे तो भी समझाया था कि देखो दो ट्रक आ रहे समझो आपके पास, एक सौ किलोमीटर आप बीच में ठहरे हुए हैं, एक हंड्रेड किलोमीटर स्पीड से आ रही है, एक सेवेंटी फाइव किलोमीटर स्पीड से आ रही है, तो आप क्या करते, हालाँकि दोनों आके आपको क्रैश करने वाले हैं, यानी आपको एक्सीडेंट होने वाला है, लेकिन आपकी फिक्र क्या रहती कि अरे भाई ये जो तेज़ आ रही पहले उसको हम क्या करेंगे, उससे टैकल करने की कोशिश करेंगे, उससे बचने की कोशिश करेंगे हम, क्योंकि 75 वाले के लिए फिर भी आपको टाइम रहता। लेकिन अगर आप क्या करें कि नहीं नहीं ये 75 वाले से भी बचना है, 100 वाले से भी बचना है बोल के आप दोनों की फिक्र करें एक साथ, तो आप क्या होता है 100 वाली हिट होने के ज़्यादा चांसेस रहते। तो इसी तरीके से आप प्रायोरिटी ऐसा अगर आप सेट नहीं करें तो पढ़ाई बोल के आते पैसे की जगह मार खा जाते, पैसे के बोल के आते पढ़ाई की जगह या पीआर की जगह मार खा जाते। इसलिए कि और एक किस्सा सुना तो यहाँ का ही किस्सा सुना तो इसलिए कि आप वहाँ पे अभी है, इंडिया में है या जो है जो भी कंट्री में है, आप ये किस्से यहाँ पे नहीं सुनते ग्राउंड रियलिटी वाले। अब दूसरा किस्सा ये है कि एक बच्चा आया, दो साल का कोर्स लेके आया, एक साल की फीस बनाना जी आई सी बन लिया। अब यहाँ आने के बाद अच्छी खासी स्टार्टिंग में जॉब भी थी, सब थी। उसके बाद क्या हुआ, उसका जो बेसिक खर्चा है वो ज़्यादा है। लेट्स से उन्होंने टोरंटो में है तो 800 है, ठीक है। अब 800 कमाना, फिर उसके बाद बीच में लॉकडाउन आ गया, तो अब उन्होंने लाइक तीन या चार सब्जेक्ट में कुछ फेल भी हो गया उन्होंने, तो 1500 ईच सब्जेक्ट है, ईच सब्जेक्ट के फिर बनना पैसे, तो कितने हो गए, चार पाँच हज़ार वहाँ हो गए। फिर अब नेक्स्ट सेमेस्टर की फीस कितनी होती है, आठ हज़ार, आठ हज़ार या पाँच हज़ार, तेरह हज़ार डॉलर। अब ये तेरह हज़ार डॉलर पहले जमा करना, फिर फोर्थ सेमेस्टर की फीस जमा करना, कितने हो गए वो आठ हज़ार। तो कितना बर्डन आ गया। अब घर वालों को भी जो है सुनते सुनते घर वाले बेजार हो जाते अरे क्या तो भी है बोले सर, बेजार हो जाते। तो इस वजह से कितना परेशान हो गया उन्होंने, डिप्रेशन में उन्होंने फ़ोन करा था मेरे को, अरे भाई मैं बहुत परेशान हूँ, डिप्रेशन में हूँ बोल के। तो ये डिप्रेशन में आए गए को, ठीक है, एक तो हालात आते, दूसरी एक चीज़ है, दूसरी चीज़ क्या है, हम खुद प्लान करना है अच्छी अच्छा बुरा, इस वजह से बोलता हूँ कि अच्छा बुरा प्लान करेंगे तो आप ये सिचुएशन में खुद गिरने से बचते। अब एक ऐसी सिचुएशन हो गई कि खुद के पैर पे कुल्हाड़ी मार लिया जैसी सिचुएशन हो गई हमारी। तो इसी वजह से ये सारी चीज़ें अगर आप प्लान करके आएंगे, हो सकता है कि मैं बातें बहुत सारी रिपीट कर रहा हूँ, लेकिन वो इंपॉर्टेंस इतनी है उसकी, क्योंकि इस जनरल जो है हम इसके बारे में बात नहीं करते, क्योंकि एग्जैजरेट करके बताते हैं हर चीज़ को। अब जैसा कनाडा है, अरे भाई मैं पढ़ रहा हूँ बोल के अगर मैं बता दिया, या मैं पैसा फुल कमा रहा हूँ बोल के बता दिया, उससे आपको क्या फ़ायदा होता। मैं ये बोलता हूँ कि रियलिस्टिक जो एक टॉक रहती ना, वो रियलिस्टिक अगर टॉक करे तो बंदा जो भी आ रहा, लेट्स से उन्होंने पैसा कमाने के लिए नीयत से आ रहा इधर, ठीक है, उसको एक पता हो कि अच्छा बुरा वक्त में मेरे साथ क्या होता, ताकि उनके फैमिली परेशान नहीं होना, उन्होंने बंदा परेशान नहीं होना, आगे चल के उन्होंने ईजी से ऊपर आ सकना, फाइनेंशियली हो या पढ़ाई वाइज हो, या पीआर भी अगर गोल है तो पीआर भी ईजी से ले सकना, वैसा बोल रहा था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई या ऐसा भी दिखा कि हाँ भाई ये हेल्पफुल है, या यार नहीं भाई ये बेकार वीडियो है, क्या तो भी है, क्या बोल रहे हैं बोले सर का दिख रहा, तो डिसलाइक भी कर सकते हैं आप। अगर आपको पसंद है तो लाइक भी कर सकते हैं। एंड अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज़।